और शुरुआत कर लेते हैं। इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, दिल्ली में प्रदूषण की बदतर हालात पर थोड़ी देर में Supreme Court में सुनवाई होनी है। उससे पहले Supreme Court में केंद्र सरकार ने हलफनामा दायर किया और हलफनामा तीन सौ बानवे पेज का है। केंद्र ने कहा कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए Work From Home मुमकिन नहीं है। केंद्र ने कहा कि कोविड महामारी के चलते कामकाज का काफी नुकसान हुआ है और अगर ऐसे ही रहा तो आगे और नुकसान हो सकता है। तो आपको बता दें, बड़ी खबर इस वक्त की, हलफनामा जो दायर किया गया उसमें यह कहा गया कि Corona की वजह से पहले ही Work From Home था, जिसकी वजह से काफी नुकसान कामकाज पर पड़ा और अगर ऐसे में फिर इन लोगों को Work From Home भेजा जाता है तो काफी नुकसान होगा। संजय शर्मा हमारे साथ, हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं। संजय, और ये हलफनामे में क्या बातें कही गई?
हलफनामा काफी लंबा चौड़ा है और उसमें केंद्र सरकार ने साफ कर दिया है कि पहले ही लॉकडाउन की वजह से इतना नुकसान हो चुका है और अधिकारियों के काम करने की प्रवृत्ति को बरकरार रखते हुए ये जरूरी है कि कार पूल किया जाए सरकारी अधिकारियों की गाड़ियों का, जिससे वाहनों से होने वाला प्रदूषण कम हो, क्योंकि प्रदूषण कम करने की वजह से अगर सरकारी कामकाज पर असर हो तो वो देश के विकास के लिए किसी भी तरह से हक में नहीं है। लिहाजा प्रदूषण कम करने का उपाय प्रदूषण कम करने के इंतजाम से होगा, ना कि Work From Home से। Work From Home करने से प्रदूषण तो कम होगा, लेकिन दूसरी तरफ जो नुकसान होगा वो उससे ज्यादा होगा। लिहाजा ऐसे में कारपूल करने से या फिर ऐसे बड़े वाहनों से अधिकारियों को ऑफिस भेजा जाए और वहां से घर बुलाया जाए, इससे उनके कामकाज करने की क्षमता भी सही रहेगी और साथ ही प्रदूषण पर भी सकारात्मक असर पड़ेगा।
बिल्कुल, तो कुल मिलाकर देखिए ये हलफनामा सरकार की तरफ से दिया गया जिसमें ये बातें कही गई, क्योंकि Supreme Court ने ये जरूर कहा था कि लॉकडाउन की स्थिति क्या हो सकती है वो देख लीजिए, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने ये फैसला लिया था और ये कहा था कि दिल्ली सरकार जो कर्मचारी हैं उनको ये ऐलान कर रही है उनके लिए कि वो Work From Home करें, लेकिन आज ये हलफनामा केंद्र की तरफ से दायर किया गया है। तो देखिए, Supreme Court लगातार ये कह रहा है कि इस पर सरकारें सो नहीं सकती, कुछ काम करना पड़ेगा, जिसके बाद आपात बैठक हुई। Supreme Court की तीखी टिप्पणी रही कि दिल्ली एन सी आर में आपात स्थिति है और इसके लिए घरों में भी अब जो लोग हैं वो मास्क पहनने के लिए मजबूर हैं क्योंकि विकल्प उनके पास नहीं है। ए क्यू आई कई जगहों पर सात सौ, छह सौ, पांच सौ ऐसे बने हुए हैं। प्रदूषण के लिए सिर्फ किसान जिम्मेदार हैं, ये सवाल भी पूछा उन्होंने। आपने देखा कि सात दिन में कितने पटाखे जलाए गए और उस पर नियंत्रण क्यों नहीं लगा, ये सवाल भी Supreme Court की तरफ से। कंट्रोल करने का कारगर मैकेनिज्म कहां गया, शॉर्ट टर्म प्लान आखिरकार क्या है, ये सारे सवाल Supreme Court के रहे और ये तीखी टिप्पणी रही, जिसके बाद आपात बैठकों का दौर शुरू हुआ। अरविंद केजरीवाल ने कई फैसले भी लिए, जमीनी स्तर पर कई कदम उठा सकते हैं जो कि नहीं उठाए गए हैं। आपको बता दें सी ए क्यू एम की बैठक जिसमें commission for air quality management, जिसमें कई बातें कौन कौन शामिल रहा, केंद्रीय पर्यावरण सचिव, चेयरमैन एम एम कुट्टी, हरियाणा के मुख्य सचिव, डी जी पी, राजस्थान यू पी के मुख्य सचिव, दिल्ली सरकार के अधिकारी। तो बैठकों का दौर शुरू हो चुका है और अब मंथन हो रहा है, अब चिंतन हो रहा है कि आखिरकार वो विकल्प क्या हो सकते हैं जिससे एयर क्वालिटी जो है वो सुधर जाए। लेकिन आज जब शुरू हुई सुनवाई तो हलफनामा अभी फिलहाल दायर किया गया केंद्र की तरफ से और लंबा चौड़ा ये हलफनामा जिसमें इस बात का जिक्र किया गया कि कोरोना काल में जब वर्क फ्रॉम होम था तो बहुत नुकसान हो चुका है, काम के प्रति काम नहीं हो पाया है और अगर ऐसे में फिर ऐसी स्थिति बनती है, वर्क फ्रॉम होम दिया जाता है तो काम नहीं हो पाएगा। अब देखिए सख्त निर्देश क्या दिए गए, तीस नवंबर तक सात थर्मल पावर प्लांट जो है वो बंद रहे। वहीं चालू station, metro, S B T, I S B T और सुरक्षा प्रोजेक्ट ये सब चालू रहे। बंद क्या रहे, इक्कीस नवंबर तक निर्माण के जो काम है उन पर रोक लगा दी जाए। वहीं अनिवार्य सेवा से जुड़े जो ट्रक हैं उन्हें जाने की इजाजत दी जाए। वहीं रविवार तक गैर जरूरी ट्रकों की जो एंट्री है वो बंद कर दी जाए। दफ्तरों में पचास परसेंट कर्मचारी बाकी वर्क फ्रॉम होम किए जाएं। दिल्ली सरकार के जो दफ्तर हैं वो बंद कर दिए जाएं, लेकिन अनिवार्य सेवा के डी जी सेट जो हैं वो चलते रहे। वहीं गैर जरूरी डी जी सेट बंद रहे। दिल्ली में पर्याप्त सी एन जी बसें जो हैं वो चलाई जाएं जिससे यातायात की दिक्कतों से लोगों को ना जूझना पड़े। वहीं स्कूल कॉलेज अगले आदेश तक बंद रहे और ऑनलाइन जो पढ़ाई जो पैसे पहले चल रही थी वैसे ही अब चलती रहे। तो दिल्ली के पेट्रोल पर अब प्रदूषण सर्टिफिकेट ना होने की स्थिति में तुरंत दस हजार का चालान कटेगा। परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने यह भी जानकारी देते हुए कहा कि इस तरीके की व्यवस्था की जा रही है जिससे जल्द से जल्द इन हालातों पर नियंत्रण पा लिया जाए।
सख्त दिशा निर्देश जारी किए गए हैं commission for air quality management की तरफ से, वो क्या क्या है उसके बारे में बता दीजिए और आप दिल्ली में इसे किस तरह से लागू करेंगे।
नहीं, मोस्ट ऑफ the things जो हम ऑलरेडी दिल्ली तो ऑलरेडी इम्प्लीमेंट कर ही रहा है। मुझे uh, खुशी होगी कि एन सी आर जो दूसरी जो स्टेट्स हैं, हरियाणा है, यू पी है, जो एडजॉइनिंग स्टेट्स हैं, वो भी इम्प्लीमेंट करें। दिल्ली में तो ऑलरेडी पूरा पब्लिक ट्रांसपोर्ट क्लीन फ्यूल पे है। uh, काफी टाइम से हम जो पोल्यूटिंग व्हीकल्स हैं, चाहे स्मोक जो है वो हमें विजिबली दिखाई दे रहा हो या अगर किसी का पोल्यूशन सर्टिफिकेट नहीं है, लगभग हम डेढ़ दो महीने से बहुत एग्रेसिव एनफोर्समेंट के साथ लगातार हम चालान कर रहे हैं और नंबर्स जो है वो बढ़े भी हैं। साढ़े तीन लाख से पांच लाख और लगभग आठ लाख लोगों ने ये अपना सर्टिफिकेट पोल्यूशन चेक कराया है। और अब तो we have gone a step ahead. जितने भी पेट्रोल पंप्स हैं, पेट्रोल तो डीजल या पेट्रोल तो लेना ही है, सी एन जी भी लेनी है, तो वहीं पर हमारी टीम्स जो है वो तैनात हैं। अगर कोई भी व्यक्ति बिना सर्टिफिकेट के अगर वो पेट्रोल डलवाने आ रहा है तो हमारे वहाँ सी डी बीज भी हैं, हमारे एनफोर्समेंट की जो गाड़ियां हैं वो भी हैं, जो पोल्यूशन कंट्रोल ऑफिसर्स हैं वो भी तैनात हैं।
पहले हमने उनको एडवाइज किया था भाई आप अपना पोल्यूशन करा लें, लेकिन अब सख्त आदेश है कि अगर कोई भी व्यक्ति बिना पोल्यूशन सर्टिफिकेट के अगर कोई पेट्रोल पंप पे आता है तो उसका वहीं के वहीं चालान कर दिया जाए।
दो सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पंकज जैन हमारे साथ और हिमांशु शर्मा हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं। हिमांशु, पहले तो स्थिति समझनी बहुत जरूरी है। जो कदम अभी तक दिल्ली सरकार की तरफ से उठाए गए, क्या उसका असर होता हुआ नजर आ रहा है? क्या कुछ सुधार एयर क्वालिटी पर हुआ, सुधरी थोड़ी सी स्थिति?
देखिए, अभी जो एयर क्वालिटी है वो वेरी पुअर में बनी हुई है, वो भी साढ़े तीन सौ से ऊपर, जो सीवियर की तरफ की ओर बढ़ती है। ये जो तमाम उपाय किए गए हैं ये उतना असर नहीं डाल रहे, इसीलिए कोशिश ये की जा रही है कि अलग अलग तरीके से कैटेगराइज किया जाए कि किस चीज़ों से कितना पोल्यूशन हो रहा है। पराली से कितना पोल्यूशन का परसेंटेज आया, गाड़ियों से निकलने वाला धुआं कितना है, निर्माण कार्यों से कितना है, क्योंकि पीएम टू पॉइंट फाइव और पीएम टेन ये कम हो, यही कोशिश है। और इसके लिए देखिए, जैसे हम मौजूद हैं यहाँ पर राजपथ पे, और यहाँ पे जो निर्माण कार्य चल रहा है ये निर्माण कार्य नहीं रोका जाएगा क्योंकि ये गाइडलाइन भी है। लेकिन इस तरीके से देखिए यहाँ पर पॉल्यूशन ना हो काम के दौरान, तो इस तरीके से पानी का छिड़काव भी किया जा रहा है। इसके अलावा स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं। ज़्यादातर कोशिश की जा रही है कि लोगों को भी समझाया जाए कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उपयोग करें, क्योंकि इस तरीके से जो परसेंटेज है अलग अलग चीज़ों का, जो गाड़ियों से निकलने वाला धुआं है, कम से कम लोग गाड़ी इस्तेमाल करें तो वो थोड़ा कम हो।
ठीक है,
इसके अलावा जो हैवी व्हीकल्स थे उनको कम किया गया है, उनको सिर्फ जो जरूरी।
ठीक है, आप रहिए जरा हिमांशु। पंकज जैन भी हमारे साथ है। पंकज, आप जहां पर हैं वहां पर स्थिति क्या है और दिल्ली सरकार के आगे की प्लानिंग क्या है?
देखिए, पूरी दिल्ली की बात करें तो प्रदूषण का जो स्तर है वो बेहद ही खराब स्थिति में है। साढ़े तीन सौ से ज़्यादा है प्रदूषण का स्तर और दिल्ली सरकार का ये मानना है कि वो लॉकडाउन के लिए तैयार है, लेकिन सिर्फ दिल्ली में पाबंदी लगाने से कुछ नहीं होगा, बल्कि आसपास के जो राज्य हैं वहाँ पर भी अगर लॉकडाउन लगता है तो प्रदूषण को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। तो सख्ती सिर्फ दिल्ली ही नहीं बल्कि पड़ोसी राज्यों को भी अपनानी होगी। और साथ ही जैसा कि परिवहन मंत्री से अब से कुछ देर पहले हमने बातचीत की, पेट्रोल पंप पर अब कर्मचारी नजर आएंगे। अगर आपके पास प्रदूषण सर्टिफिकेट नहीं है, आप प्रदूषण फैला रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपका दस हजार रुपए का चालान कटेगा। इसके अलावा ट्रकों की जो एंट्री होती थी उसको लेकर भी नई गाइडलाइन सामने आ गई है। पहले से ही दिल्ली में ट्रकों की एंट्री को लेकर टाइमलाइन निश्चित कर दी गई थी। और इसके अलावा दिल्ली में पानी का छिड़काव जो है वो अब बड़े स्तर पर किया जाएगा। चार सौ से ज्यादा जो टैंकर हैं वो दिल्ली की अलग अलग सड़कों पर निकलेंगे, क्योंकि पराली प्रदूषण की जब बात की जाती है तो दिल्ली में सबसे ज्यादा प्रदूषण वाहनों से और धूल प्रदूषण भी एक बड़ी हिस्सेदारी है, तो ऐसी स्थिति में इससे निपटना बहुत जरूरी हो जाता है।
जी ठीक है, चलिए आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नजर बनाए रखिए, पल पल की अपडेट आपसे लेते रहेंगे। आज से एक बार फिर खोला जा रहा है। साल दो हज़ार उन्नीस में इस गलियारे का उद्घाटन हुआ था, मगर कुछ ही महीने बाद कोरोना की वजह से मार्च दो हज़ार बीस में इसे बंद कर दिया गया। एक बार फिर से इसे खोला गया है, मगर तीर्थ यात्रियों को कोरोना के सख्त नियमों का पालन करना होगा। करतारपुर साहिब कॉरिडोर खुलने के बाद अमृतसर और अंबाला से बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं का जत्था करतारपुर के लिए रवाना हुआ है। ये कुछ तस्वीरें आपके सामने रख रहे हैं, तो देखिए आप करतारपुर जो आस्था है उससे जुड़े लोग अब पहुंचेंगे। तो खुल गए करतारपुर कॉरिडोर, सिख समुदाय के लोगों में खुशी की लहर एक दिख रही है और अमृतसर से श्रद्धालु जो हैं वो बड़े जोश के साथ, उत्साह के साथ, पूरी आस्था के साथ रवाना भी हुए। तो कोरोना की वजह से मार्च दो हज़ार बीस में बंद कर दिया गया था, फिर से खुला है करतारपुर कॉरिडोर, जिसकी वजह से लोग बेहद खुश। पौलमी साहा हमारे साथ, हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुकी हैं। पौलमी, देखिए एक लंबा इंतजार लोगों को करना पड़ा, लेकिन अब आस्था के द्वार खुल चुके हैं और लोग पहुंच रहे हैं।
जी, यहाँ पर हम इस वक्त करतारपुर कॉरिडोर पर ही खड़े हैं। पीछे मेरे इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट है, जहाँ से गुजरते हुए जो श्रद्धालु जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, वेरिफिकेशन भी हो चुका है और परमिशन जिनको मिल चुकी है गुरुद्वारा दरबार साहिब करतारपुर पाकिस्तान जाने की, वो यहाँ से गुजरते हुए पाकिस्तान की ओर जाएंगे और उनका आना शुरू हो चुका है। यहाँ पर कुछ श्रद्धालु यहाँ पर आ चुके हैं और अंदर भी जा चुके हैं। उनका कहना है कि कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने कल ही रजिस्टर किया और उनको क्लियरेंस भी मिल गई है। वैक्सीन सर्टिफिकेट मांगा गया उनसे और negative R T P C R test report भी उनसे मांगा गया। अभी तक ये क्लैरिटी नहीं है कि उस तरफ जब वो पहुंचेंगे इमिग्रेशन सेंटर पाकिस्तान में, वहां पर रैपिड एंटीजन टेस्ट होगा कि नहीं, इसकी कोई क्लैरिटी है नहीं इस वक्त। पर यहाँ से उनके उनके पास जो दो रिक्वायरमेंट मांगी गई थी वो है वैक्सीन सर्टिफिकेट और नेगेटिव R T P C R report. तो श्रद्धालुओं का आना यहाँ पर शुरू हो चुका है। बीस महीने बाद करीबन ये जो कॉरिडोर है वो दोबारा से खोला गया है। नवंबर दो हज़ार उन्नीस में इसका इनॉग्रेशन हुआ था, जो भारतीय साइड पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था और पाकिस्तानी साइड पर जहां यहां से जत्था गया हुआ था डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, उस वक्त के पंजाब के चीफ मिनिस्टर कैप्टन अमरिंदर सिंह थे, सरकार में मंत्री हरदीप पुरी थे, वो सब गए हुए थे यहाँ से पहले जत्थे में। और नौ नवंबर दो हज़ार उन्नीस में वहां पर भी इनॉग्रेशन हुआ, जिसमें पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी शरीक हुए उस प्रोग्राम में गुरुद्वारा दरबार साहिब करतारपुर में। उसके बाद चार महीने बाद ही सोलह मार्च दो हज़ार बीस से ये कॉरिडोर बंद हो गया और श्रद्धालुओं का आना बंद हो गया। अब जो बताया जा रहा है कि नए रजिस्ट्रेशन तो हो ही सकते हैं, पर कुछ लोग जिन्होंने शायद उस वक्त रजिस्ट्रेशन कर लिया था, वेरिफिकेशन भी हो चुका था, क्लियर हो चुके थे, पर कोविड के चलते जब ये यात्रा बंद कर दी गई तो जा नहीं पाए।
जी
अब उनको फर्स्ट प्रेफरेंस मिलेगा।
ठीक ठीक है, आप नजर बनाए रखिए, फिलहाल शुक्रिया। वहीं करतारपुर कॉरिडोर खुल जाने पर सभी दलों ने खुशी जाहिर की है।
उससे पहले भी कर, करतारपुर कॉरिडोर के लिए मोदी जी की सरकार ने जिस मजबूती के साथ विपरीत परिस्थितियों में भी काम किया और खोला, ये सब लोग जानते हैं, और एक बार फिर खुला है और मैं इसके लिए बहुत ही खुश है, मेरे अंदर खुशी भी है और मैं मुबारकबाद भी देता हूँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की समावेशी सोच को और सबके साथ सबके विकास, सबके विश्वास और सबके प्रयास के संकल्प को।
मैं समझता हूं कि अजमेर के उर्स में जो लोग वहां से आते हैं उनको भी उसी तरह से आने की इजाज़त दी जानी चाहिए, इसलिए कि इन चीज़ों से तनाव को कम करने में मदद मिलती है और जो लोग आते हैं या हमारे जो लोग वहाँ जाते हैं वो वहाँ के हालात को समझते हैं, वहाँ के लोग हमारे यहाँ आकर के हमारे हालात को समझते हैं और आदान प्रदान जो होता है वो कोई बुरी चीज़ नहीं है, ख़ासतौर पर सिविलियंस के दरमियान में ये आदान प्रदान चलना चाहिए। तो मैं तो समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि सरकार ने गौर किया। पाकिस्तान ने तो खुद ये पेशकश रखी थी, लेकिन सरकार ने उसे एक्सेप्ट किया, बहुत अच्छी बात है।